नमस्कार, जय हिंद साथियों, मैं अभिषेक मिश्रा आज आप सभी लोगों का हमारे दृढ़ संकल्प पर बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज मैं आप सभी के लिए Class 6 की NCERT History का Chapter नंबर 8 लेकर के आया हूं। आज के इस चैप्टर का नाम है खुशहाल गांव और समृद्ध शहर। अर्थात आज के इस चैप्टर में हमको गांव और शहरों के विषय में जानकारियां मिलेंगी जो कि प्राचीन भारत के इतिहास से रिलेट करता है। ठीक है, तो इससे पहले हम Chapter 1, 2, 3, 4, 5, 6 और 7 को लेकर के आ चुके हैं और इन सभी वीडियोस को हमने प्लेलिस्ट में ऐड कर दिया। अगर आपने अभी तक इन वीडियोस को नहीं देखा है तो चैनल पर जाकर के देख सकते हैं। प्लेलिस्ट का नाम है class 6 to 12th NCERT history special course lecture. जी हाँ, ये स्पेशल कोर्स चल रहा है NCERT का और इस स्पेशल कोर्स में हम NCERT को स्पेशल तरीके से आपको पढ़ा रहे हैं। अर्थात अगर आप इस चैप्टर की बात करोगे तो ये चैप्टर काफी बड़ा है और अगर हम बुक के माध्यम से आपको पढ़ा दें तो ये चैप्टर कम से कम एक घंटे का तो होता ही होता है। लेकिन हमने इसको सरल बनाने के लिए इसमें जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं उनको कवर कर दिया है। सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक को एक जगह लेकर के आकर के आपको सरलता, सरल तरीके से अच्छे से समझाने का प्रयास किया। अर्थात चैप्टर में जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स होते हैं हम सिर्फ उन्हीं को लेकर के आते हैं और आपको फुल डिटेल में समझाते भी हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। इससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिएगा, साथ ही साथ वीडियोस को शेयर अवश्य कर दिया करिएगा जिससे कि जो लोग तैयारी कर रहे हैं उन तक वीडियो पहुंच सके और वो हमारे चैनल पर आकर के अपनी तैयारी को कर सके। आते हैं अपने टॉपिक पर। तो आज के इस चैप्टर का नाम है खुशहाल गांव और समृद्ध शहर। उसमें हमको सबसे पहला टॉपिक मिलता है लोहे के औजार और खेती। एक मिनट, यहां पर हम आपको एक इंपॉर्टेंट बात बताना चाहते हैं जो कि महत्वपूर्ण सूचना है। सूचना यह है कि आज से आपका NCERT का कोर्स स्टार्ट जो पहले हुआ था इसको बूस्ट कर दिया गया है। अर्थात आज से आपको NCERT के कई सारे वीडियोस देखने को मिलेंगे एक ही दिन में। ठीक है, तो आज हम इसके लिए Class 6 की NCERT का Chapter 8 और Chapter 9 इन दोनों को डिस्कस करेंगे। Chapter 8 इस वीडियो में, इसके बाद Chapter 9 आपको शाम तक देखने को मिलेगा। इसके बाद में हम Chapter 10 और 11 को कल डिस्कस करेंगे और इसी प्रकार से कुछ 5 से 6 दिनों में हम Class 6 की NCERT को कंप्लीट कर देंगे। ठीक है, आगे बढ़ते तो आज का हमारा सबसे पहला टॉपिक है लोहे के औजार और खेती। ठीक है, इसमें हमको सबसे पहला पॉइंट मिलता है कि इस उपमहाद्वीप में लोहे का प्रयोग लगभग 3000 साल पहले शुरू हुआ। दूसरा पॉइंट ये है कि लगभग 2500 वर्ष पूर्व लोहे के औजारों के बढ़ते उपयोग के प्रमाण मिलते हैं। अर्थात इन दोनों में फर्क समझिएगा। सबसे बड़ा फर्क यह है, एक मिनट हम आपको उदाहरण के तौर पर समझाते हैं। मान लीजिए कि मैंने चैनल कब क्रिएट किया था और कब ये पॉपुलर हुआ, इन दोनों में अंतर बताइएगा। ठीक है, तो चैनल को क्रिएट करने में और पॉपुलर होने में दोनों में अंतर होता है। ठीक उसी प्रकार से लोहे की खोज में, अर्थात इसका प्रयोग कब से शुरू हुआ था, इसके बाद में इसका प्रयोग कब से पॉपुलर हो गया था, इन दोनों में अंतर होता है। अगर आपको इस पर प्रश्न पूछा जाता है तो कंफ्यूज नहीं होना है। लोहे का प्रयोग शुरू हुआ था 3000 साल पहले, इसके बाद में इसका अधिक मात्रा में प्रयोग शुरू हो गया था 2500 साल पूर्व। ठीक है, आगे बढ़ते इसमें हमको सबसे पहले पॉइंट में अगला टॉपिक मिलता है कि महापाषाण कब्रों में लोहे के औजार और हथियार बड़ी संख्या में मिले। किसमें? महापाषाणी महापाषाणी कब्रों में मिले, जिसको हमने Chapter 5, 6 और लगभग Chapter 4 में भी डिस्कस किया, आपको बताया भी था, चित्र भी दिखाए थे किस प्रकार से कौन कौन से औजार मिले हैं, कुछ कुल्हाड़ियां मिली हैं, कुछ चाकू मिले हैं जो कि महापाषाणी कब्रों मिले। अगर आपने अभी तक से इन चैप्टर्स को नहीं देखा है तो जाइएगा अभी देखिएगा। जैसे कि मैंने आपको पहले ही कहा था कि NCERT के सभी चैप्टर्स एक दूसरे से कनेक्टेड होते हैं, इसी प्रकार से ये चैप्टर भी पिछले चैप्टर से कनेक्टेड है। ओके, आगे बढ़ते अगला पॉइंट मिलता है कि लगभग 2500 वर्ष पूर्व लोहे के औजारों के बढ़ते उपयोग का प्रमाण मिलता है। इनमें जंगलों के साफ, जंगलों को साफ करने के लिए कुल्हाड़ियां और जुताई के लिए हलों के फाल शामिल हैं। हमने हल के फाल के विषय में आपको पहले ही बता दिया, एक बार फिर समझ लीजिएगा। जैसे ही लोहे का, लोहे की खोज हो गई थी, इसका प्रयोग किया जाने लगा था, फिर लोहे के फाल का प्रयोग किया जाने लगा था। किस, किसमें, उसमें जो हल होते थे जिनसे जुताई की जाती थी खेतों की हल में लगाने के लिए। पहले क्या होता था, केवल लकड़ी के हल होते थे, इससे खेतों की अच्छी तरीके से जुताई नहीं हो पाती थी, जिससे कि फसल में पैदावार अधिक नहीं होती थी। लेकिन जब लोहे की खोज हो गई तो लोहे के फाल कुछ इस प्रकार से होते थे, इनको इनमें लकड़ी के हलों में लगा करके जुताई की जाने लगी, जिससे क्या होता था कि जुताई अच्छे तरीके से होने लगी और फसल में, फसल में वृद्धि हुई थी। इसके बाद में कुल्हाड़ी का उपयोग किया जाने लगा था जंगलों को साफ करने लगी। ये आपको कुल्हाड़ी दिखाई जा रही है, आपको फाल दिखाया जा रहा है और ये आपकी एक पकड़ टाइप की है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला पॉइंट मिलता है कि कृषि उत्पादन बढ़ाने के लिए उठाए गए अन्य कदम क्या कहते हैं, समझिएगा। तो समृद्ध गांव के बिना राजाओं तथा उनके राज्यों का, का बने रहना मुश्किल था। ठीक उसी प्रकार से जैसे अगर हमारे भारत देश में समृद्ध गांव नहीं होंगे और समृद्ध शहर नहीं होंगे तो भारत देश की उन्नति हो पाना बहुत ही मुश्किल, क्योंकि किसी भी राज्य की उन्नति उसके यहाँ की प्रजा पर निर्भर करती है। ठीक है, अगर राज उसकी प्रजा उन्नति नहीं करेगी तो उसको कर नहीं मिलेगा और जब कर नहीं मिलेगा तो राज्य भी उन्नति नहीं कर पाएगा। कृषि के विकास में लोहे के फाल का प्रयोग और धान की रोपाई कुछ नए तरीके से। अब जैसे जैसे कृषि के कृषि में के विकास के लिए लोहे के फाल का प्रयोग हुआ और धान की रोपाई होने लगी। धान की रोपाई अर्थात जिस प्रकार से आज हम धान की खेती करते हैं पौधारोपण के जरिए, इसी प्रकार से शुरू हो गई थी। इसके बाद में ये दो ऐसे काम थे जो कि कृषि की उन्नति में, कृषि के विकास में काफी कारगर साबित हुए थे। और इसी तरह से सिंचाई का भी काफी, सिंचाई भी काफी उपयोगी साबित हुई थी। अर्थात पहले जो लोग थे वो सिर्फ और सिर्फ बरसात पर ही निर्भर रहते थे कि जब बरसात होगी तभी खेतों में पानी लगेगा। लेकिन जब सिंचाई के लिए नहरें, कुएं, तालाब और कृत्रिम जलाशय बनाए जाने लगे तो क्या हुआ कि लोग जो थे उनके पास में एक नई उम्मीद जाग गई, उनकी खेती जो थी उनका विकास हुआ और वो लोग अच्छी मात्रा में फसल उठाने लगे। अगला पॉइंट मिलता है गांव में कौन रहते थे। एक मिनट, इसको आप लोग एक अच्छे तरीके से एक पॉइंट में समझिएगा। देखिएगा, कृषि के विकास के लिए कुल मात्र तीन काम हुए थे। सबसे पहले लोहे की खोज हुई थी, जिससे कि जो जुताई होती थी उसमें लोहे के हल में फाल का प्रयोग हुआ। दूसरा था पौधारोपण के माध्यम से जो धान की खेती की जाती थी इसका इसमें पौधारोपण होने लगा। तीसरा काम था कि पानी लगाने वाला कृत्रिम तरीके से अर्थात सिंचाई व्यवस्था। ठीक है, तीन काम। इसके बाद में अगला पॉइंट मिलता है कि गांव में कौन रहते थे। गांव में कौन रहते थे इस बात को भी समझिएगा। तो भारतीय उपमहाद्वीप के दक्षिणी तथा उत्तरी हिस्सों में अधिकांश गांव में 2300 साल पूर्व, कितने 2300 वर्ष पूर्व कम से कम तीन तरह के लोग गांव में रहते थे, जिनमें सबसे पहले थे बड़े भूस्वामी, जो कि तमिल क्षेत्र में बड़े भूस्वामी रहते थे। इनको बेलाल कहा जाता, क्या कहा जाता, बेल लाल कहा जाता, ठीक है। ये इसके बाद में साधारण हलवाई रहते थे, साधारण हलवाओं को उड़वार कहा जाता। और इसके बाद में भूमिहीन मजदूर और दास रहते थे, ठीक है। और जो भूमिहीन मजदूर और दास थे इनको कड़े सियार और अधिमयी कहा जाता। अर्थात भारतीय उपमहाद्वीप में अगर आप प्राचीन भारत में देखोगे तो यहाँ पर तीन तरह के लोग रहते थे। सबसे पहले भूस्वामी, दूसरे साधारण हलवाई, तीसरे मजदूर और दास, ठीक है। अगला पॉइंट मिलता है कि देश के उत्तरी हिस्सों में गांव का प्रधान व्यक्ति ग्राम भोजक कहलाता था। अब यहाँ पर ग्राम भोजक का अर्थ क्या है आगे आपको समझ में आएगा। अक्सर एक ही परिवार के लोग इस पद पर कई पीढ़ियों तक बने रहते थे। ग्राम भोजक वो होता था जो गांव का सबसे अमीर व्यक्ति होता था, समझिएगा, यानी कि यह पद अनुवांशिक था। और ग्राम भोजक का पद आमतौर पर गांव के का सबसे बड़ा भूस्वामी होता था। जो गांव का सबसे बड़ा भूस्वामी होता था, जिसके बाद में सबसे ज्यादा जमीन होती थी, जिसके बाद में सबसे ज्यादा पैसा होता था, वही ग्राम भोजक बनता था। और ग्राम भोजक के नाम से आपको अर्थ इसका पता चल रहा होगा, ठीक है। आगे अगला पॉइंट मिलता है कि न्यायाधीश, देखिए जो ग्राम भोजक होता था ये प्रभावशाली होने के कारण राजा भी इसको ही कर वसूलने का काम सौंपते थे। अब भैया जो प्रभावशाली व्यक्ति होगा, जिसके पास में पावर होगी, उसी को ऐसे काम सौंपे जाते थे, क्योंकि अगर किसी गरीब व्यक्ति को ऐसा काम सौंपा जाता तो उसे कोई भी व्यक्ति कर नहीं देता, वो कर वसूली नहीं कर पाता। और अमीर व्यक्ति होने के कारण, गांव का सबसे ताकतवर और प्रभावशाली व्यक्ति होने के कारण भूस्वामी जो होते थे, अर्थात जो ग्राम भोजक होता था, सिर्फ उसी को राजा लोग भी कर देने का काम, कर लेने का काम सौंपते थे, अर्थात कर वसूलने का काम सौंपते थे। और यह न्यायाधीश और कभी-कभी पुलिस का भी काम किया करते थे, जो कि ग्राम भोजक थे। ओके, अगला पॉइंट मिलता है कि ग्राम भोजक के अलावा अन्य स्वतंत्र किसान भी होते थे, और जो अन्य स्वतंत्र किसान होते थे इनको गृहपति कहा जाता, क्या गृहपति कहा जाता था। अक्सर ऐसा प्रश्न पूछा जाता है कि गृहपति किसे कहते थे, तो गृहपति उसे कहते थे जो कि ग्राम भोजक के अलावा गांव में अन्य स्वतंत्र किसान होते थे उनको, ठीक है। और इनमें ज्यादातर किसान थे जो ग्राम जो गृहपति थे, ये ज्यादातर किसान ही थे जो कि स्वतंत्र किसान थे। और ये जो स्वतंत्र किसान थे ये छोटे-छोटे किसान थे, अपनी छोटी-छोटी भूमि पर खेती किया करते थे। और इसके अतिरिक्त गाँव में भूमिहीन व्यक्ति भी दास और कम कर्मकार होते थे। एक मिनट, दास और कर्मकार होते थे। यहाँ देखिए गांव में जो जिनके पास में भूमि जगह नहीं होती थी वो दूसरी जगह पर जाकर के या फिर आप कह सकते हैं कि दूसरे लोगों के खेत में जाकर के काम करते थे और अपनी आजीविका को चलाते थे, और इनको दास या फिर कर्मकार कहा जाता था। और ये दूसरों की जमीन पर काम करके अपनी आजीविका को चलाते थे। अधिकांश गांव में लोहार, कुआं, कुम्हार, बढ़ई तथा बुनकर जैसे कुछ शिल्पकार भी रहते थे। और ये शिल्पकार थे ये अपने आपको मतलब ये अपना काम करते थे, अपना गुजारा चलाते थे। आज भी देखे जाते हैं कई सारे गांव में लोहार हैं, कुम्हार हैं, बढ़ई हैं, इसके अंदर बुनकर हैं, बुनकर हैं, ये आज भी देखे जाते हैं। अगला पॉइंट मिलता है कि प्राचीनतम तमिल रचनाएं, जो प्राचीन समय में तमिल रचनाएं हुई हैं, इनके विषय में भी चैप्टर में दिया गया था और इंपॉर्टेंट टॉपिक था, इसलिए मैंने इसको भी रख लिया है। तमिल की प्राचीनतम रचनाओं को, को संगम साहित्य कहते हैं। अक्सर ऐसा प्रश्न पूछा जाता है कि प्राचीनतम तमिल रचनाओं को क्या कहते हैं, तो इसको संगम साहित्य कहते हैं। और इसकी इनकी रचना आज से लगभग 2300 वर्ष पूर्व की गई थी। और इन्हें संगम साहित्य इसलिए कहते हैं क्योंकि मदुरै के कवियों के सम्मेलन में इनका संकलन किया गया था, कि उसमें मदुरै के कवियों के सम्मेलन में इनका संकलन किया गया था और इसीलिए इनको संगम साहित्य कहते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला पॉइंट मिलता है बेरी गाजा की कहानी। और बेरी गाजा भरूच का एक यूनानी नाम है। बेरी गाजा की कहानी को भी समझिएगा, बड़ी इंटरेस्टिंग है। एक अज्ञात यूनानी नाविक द्वारा बेरी गाजा पत्तन का विवरण दिया गया है। जो बेरी गाजा पत्तन है इसका विवरण एक अज्ञात यूनानी नाविक के द्वारा किया गया जो कि नाव चलाता था और इसके विषय में बिल्कुल पता नहीं है कि ये यूनानी नाविक कौन था। बस इसको पता है, बस इतना पता है कि ये एक यूनानी नाविक था और अज्ञात व्यक्ति था। ठीक है, और बेरी गाजा भरूच का यूनानी नाम है जो कि मैंने आपको पहले ही बता दिया। और यहाँ पर शराब, तांबा, टिन, सीसा, मूंगा, पुखराज, कपड़े, सोने और चांदी के सिक्कों का आयात होता था। अर्थात जो विदेश से अपने देश में सामान आते थे उनमें शराब थी, तांबा था, टिन था, सीसा, मूंगा, पुखराज, कपड़े, सोने और चांदी के सिक्के, इतनी चीजें आयात होकर के आती थी। इसके बाद में हिमालय की जड़ी बूटियां, हाथी दांत, गोमेद, इसके बाद में कार्नीलियन पत्थर जो होते थे वो, इसके बाद में सूती कपड़ा, रेशम तथा इत्र यहाँ से निर्यात किया जाते। अब अगर इत्र की बात इत्र की बात करें तो यहाँ पर एक प्रश्न ये उठता है कि इस समय दुनिया में सबसे ज्यादा प्रसिद्ध इत्र कौन था, मतलब अपने भारत का सबसे प्रसिद्ध इत्र कहाँ मिलता है, पता है? कन्नौज में। और मैं भी कन्नौज का ही हूँ, जी हाँ, मैं कन्नौज का ही हूँ और कन्नौज में सबसे ज्यादा सबसे बढ़िया इत्र पाया जाता है। कन्नौज इत्र के लिए ही प्रसिद्ध है, जी हाँ, सबसे अच्छा इत्र कन्नौज में ही मिलता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तो अगला पॉइंट यहाँ पर दिया है कि यहाँ आने वाले लोग राजा के लिए चांदी के बर्तन, गायक किशोर, गायक किशोर, गायक किशोर का अर्थ है जो पुरुष गायक होते थे वो, इसके बाद में सुंदर औरतें, अच्छी शराब तथा उत्कृष्ट महीन कपड़े जैसे अनेक विशेष उपहार लाते थे। यहाँ पर समझने वाली बात यह है कि उस समय औरतों की और जो गायक किशोर थे इनकी दशा क्या थी, समझ सकते हैं कि इनकी स्थिति क्या थी, क्योंकि लोग इनको राजा को देने के लिए उपहार के स्वरूप में लाते थे। आप लोग समझ सकते हैं कि राजा को यहाँ आने वाले जो लोग थे वो राजा को चांदी के बर्तन हैं, गायक किशोर हैं, सुंदर औरतें हैं, अच्छी शराब है, उत्कृष्ट महीन कपड़े हैं, ये विशेष उपहार के तौर पर देते थे। इससे आप समझ सकते हैं कि औरतों की स्थिति पहले क्या थी और गायक किशोरों की स्थिति पहले क्या थी। आगे बढ़ते हैं, अगला पॉइंट मिलता है कि सिक्के। अब सिक्कों के संबंध में कई बार प्रश्न पूछे जा चुके हैं तो मैं इसको क्यों नहीं रखता, तो इसके संबंध में दिया है कि पुरातत्वविदों को इस युग में, इस युग के अर्थात जो पहले का युग था प्राचीन भारत का समय, इसमें क्या था, इस युग के हमको हजारों सिक्के मिले हैं जो पुरातत्वविदों को मिले हैं और सबसे पुराने सिक्के आहत सिक्के थे। कौन से सिक्के सिक्के थे? आहत सिक्के थे, जो कि लगभग 500 वर्ष तक चलते थे, मतलब आज से 500 वर्ष तक चले थे सॉरी ये जो कि लगभग 500 वर्ष तक चले थे। जी हाँ, ये आहत सिक्के जो थे 500 वर्ष तक चले थे और चांदी या तांबे की विभिन्न आकृतियों को इस पर आहत करके बनाए जाने के कारण इनको आहत सिक्के कहा जाता है। अर्थात पहले कुछ इस तरीके का सिक्का काटा जाता, उसके बाद में इसके ऊपर आहत किया जाता, जिस प्रकार से आजकल आप लोग देखते हैं कई सारी चीजों पर आहत करके उनके ऊपर ठोक कर उनको आकृति दी जाती है। इसी प्रकार से पहले इस प्रकार की आकृति दी जाती थी इनके ऊपर आहत करके सिक्कों को, इसीलिए इनको आहत सिक्के कहा गया। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला पॉइंट मिलता है कि संगम साहित्य में वर्णित एक कविता से पता चलता है कि उस समय वस्तु विनिमय भी चलन में था, अर्थात वस्तुओं के माध्यम से आदान प्रदान होता था। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला पॉइंट हमको मिलता है नगर अनेक गतिविधियों के केंद्र। देखिए जो नगर होते थे ये पहले भी अनेक गतिविधियों के केंद्र थे और आज भी अनेक गतिविधियों के केंद्र नगर हैं। अब इनके समय में जानकारियां प्राप्त करना आपके लिए इंपॉर्टेंट होगा और समझिएगा इनके विषय में। तो मथुरा 2500 साल से भी अधिक समय से एक महत्वपूर्ण नगर रहा है, क्योंकि यह यातायात और व्यापार के दो मुख्य मार्गों पर स्थित था। इनमें एक मार्ग था उत्तर पश्चिम से पूर्व की ओर, उत्तर पश्चिम से पूर्व की ओर, और दूसरा था ए, उत्तर से दक्षिण की ओर, उत्तर पश्चिम से पूर्व की ओर, और दूसरा था उत्तर से दक्षिण की ओर, यानी कि ऐसे भी और ऐसे भी, ठीक है, दोनों तरफ का मार्ग था और इसीलिए ये मथुरा उस समय सबसे महत्वपूर्ण नगर कहा गया था। ठीक है, अगला पॉइंट मिलता है कि शहर के चारों किलेबंदी थी और इसमें अनेक मंदिर भी थे। देखिए अनेक मंदिर थे, ये अच्छी बात है, और किलेबंदी थी, ये भी अच्छी बात है। और आसपास के किसान पशुपालक शहर में रहने वाले लोगों के लिए भोजन जुटाते थे और बहुत ही बेहतर मथुरा बहुत ही बेहतरीन मूर्तियां बनाने का केंद्र भी था। यहाँ से कई सारी मूर्तियां आज भी हमको मिली हैं और आज भी आप देखते हैं कि मथुरा भक्ति का एक बहुत ही बड़ी केंद्र है। यहाँ पर कृष्ण भक्ति बहुत पाई जाती है। अगला पॉइंट मिलता है कि लगभग 2000 साल पहले मथुरा कुषाणों की राजधानी बनी थी और मथुरा मथुरा एक धार्मिक केंद्र भी रहा है। जी हाँ, मथुरा धार्मिक केंद्र भी रहा और यहाँ पर बौद्ध विहार और जैन मंदिर भी पाए गए हैं, आज भी हैं और पहले बनवाए गए थे। और यहाँ पर कृष्ण भक्ति का एक महत्वपूर्ण केंद्र भी ये था। ठीक है, इसी के साथ में हम आगे बढ़ते हैं। अगला पॉइंट मिलता है कि शिल्प और शिल्पकारी, शिल्प और शिल्पकार, इनको भी समझिएगा। तो नगरीय पुरास्थल से बहुत पतले और सुंदर बर्तन प्राप्त हुए हैं, जिन्हें उत्तरी काले चमकीले पात्र कहा जाता है। क्या कहा जाता है? उत्तरी काले काले चमकीले पात्र कहा जाता है, जो कि आज हमको नगरीय पुरास्थल से बहुत ही पतले चमके, बहुत ही पतले सुंदर बर्तन प्राप्त हुए इनको। ठीक है, क्योंकि यह ज्यादातर उपमहाद्वीप के उत्तरी भाग में मिले हैं, इसीलिए इनको उत्तरी जो तो कहा गया है, ठीक, उत्तरी काले चमकीले पात्र कहा गया है। प्रायः काले रंग के होते थे और इनमें खास चमक होती थी, इसीलिए इनका नाम ये रखा गया। ठीक है, आगे बढ़ते अगला पॉइंट दिया है कि उत्तर में वाराणसी और दक्षिण में मदुरै कपड़ा उत्पादन के प्रमुख केंद्र थे, जहां स्त्री व पुरुष दोनों काम करते थे। कपड़ा उत्पादन के केंद्र, इसके विषय में हम आपको आगे चैप्टर नंबर सॉरी चैप्टर नहीं क्लास सेवन और एट के NCERT में अच्छे समझाएं, क्योंकि कपड़ा एक बहुत ही, कपड़े के क्षेत्र में अपना भारत देश पहले बहुत आगे था और यहाँ तक कि अपने भारत देश का कपड़ा ब्रिटेन है और अन्य देशों में भी बहुत विकसित था, बहुत पॉपुलर था। ठीक है, और इसके बाद में पॉपुलर था, इसको बंद करा दिया गया था। समझेंगे इसके बारे में क्लास एट की NCERT में। ठीक है, तो आते हैं अपने टॉपिक पर। क्या है कि वाराणसी और दक्षिण मदुरै कपड़ा उत्पादन के प्रसिद्ध केंद्र थे। यहाँ पर स्त्री पुरुष दोनों मिलकर के काम करते थे। अगला पॉइंट मिलता है कि प्राचीन नगरों में शिल्पकार और व्यापारी अपने अपने संघ बनाने लगे थे और ये जो संघ थे इनको श्रेणी कहा जाता था। क्या कहते थे इनको? इनको श्रेणी कहते थे। और ये संयुक्त नहीं बल्कि अलग अलग होते थे, अर्थात शिल्पकारी का संघ अलग था और व्यापारी का संघ अलग था, ठीक है। अर्थात शिल्पकार की श्रेणी अलग थी और व्यापारियों की श्रेणी अलग थी। इसके बाद में शिल्पकारों की श्रेणी काम करना, काम प्रशिक्षण देती थी, काम का मतलब श्रेणियों का, श्रेणियों का काम प्रशिक्षण देती थी। इसके बाद में दूसरा था कच्चा माल उपलब्ध कराना, तीसरा था तैयार माल का वितरण करना। मतलब साफ है कि ये ऊपर ही काम किया करती थी श्रेणियां, जबकि अगर व्यापारी की बात करें तो व्यापारियों की श्रेणियां व्यापार का संचालन करती थी, ठीक है। अगला पॉइंट मिलता है कि श्रेणियां बैंकों के रूप में काम करती थी। यहाँ पर लोग पैसा जमा करते थे और इन इस धन का निवेश लाभ के लिए किया जाता था। मतलब साफ है कि जिस प्रकार से आजकल आप लोग इन्वेस्ट करते हैं किसी न किसी क्षेत्र में पैसे को, इसी प्रकार से पहले श्रेणियों में लोग पैसे का इन्वेस्ट करते थे और उन और उससे मिले लाभ का कुछ हिस्सा जमा करने वाले को लौटा दिया जाता और या फिर जो हिस्सा होता था उसे मठ या फिर धार्मिक संस्थानों को दिया जाता था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला पॉइंट मिलता है सूक्ष्म निरीक्षण अरिकामेडु। अरिकामेडु एक बहुत ही मतलब ये एक बंदरगाह था पहला, और मतलब पहले का बंदरगाह था और एक प्रमुख बंदरगाह था। इसके विषय में चैप्टर में दिया गया था, इसलिए मैंने इसको भी रख लिया, ठीक है। तो अरिकामेडु पांडुचेरी में अवस्थित है और लगभग 2200 से 1900 साल पहले अरिकामेडु एक पत्तन था, ठीक है। और यहाँ पर ईंटों के से बना एक ढांचा मिला है जो कि संभवतः गोदाम रहा था और यहाँ भूमध्य सागरीय क्षेत्र के एम्फोरा जैसे पात्र मिले, ठीक है। अब यहाँ पर समझने वाली बात यह कि जो अरिकामेडु था ये आज से 2200 से लेकर के 1900 साल पहले तक था। इसके बाद में इसके साक्ष्य नहीं मिले और यहाँ पर ईंटों के बड़े ईंटों से बना एक बड़ा ढांचा मिला जो कि संभवतः गोदाम रहा होगा। इसके बाद में अगला पॉइंट मिलता है कि यहाँ भूमध्य सागरीय क्षेत्र में एम्फोरा जैसे पात्र मिले। एम्फोरा जैसे पात्र का अर्थ है कि एम्फोरा में जैसे पात्र पाए जाते थे वो यहाँ पर मिले हैं, ठीक है। और इनमें शराब या तेल जैसे तरल पदार्थ रखे जा सकते थे। मतलब साफ है जो पात्र मिले हैं इनमें शराब या तरल पदार्थ रखे जाते थे, इससे पता चलता है कि इनमें शराब या फिर तरल पदार्थ वहां से आए होंगे। इनमें दोनों तरफ पकड़ने के लिए हाथा हत्था भी लगाया गया है, मतलब हत्था लगाने का साफ अर्थ है कि इनको पकड़ कर ले जाया जाता था। और यहाँ एरेटाइन जैसे मुहर लगे लाल चमक चमकदार बर्तन भी मिले हैं। एरेटाइन जैसे लाल जो एरेटाइन जैसी मुहर लगे जो लाल चमकदार पत्थर मिले हैं, इन्हें इटली के एक शहर के नाम से अर्थात एरेटाइन पात्र के नाम से जाना जाता है। और इन्हें मुहर लगे सांचे पर गीली चिकनी मिट्टी को दबाकर बनाया जाता था। कैसे? इन्हें मुहर लगी मुहर लगे सांचे पर गीली मिट्टी गीली चिकनी मिट्टी को दबा करके बनाया जाता था, ठीक है। अर्थात जिस प्रकार से आज हम लोग सांचे में किसी न किसी चीज को ढाल देते हैं, उसके बाद में उसको निकालते हैं तो उसकी आकृति वैसी होती है, कुछ इसी प्रकार से इनको भी बनाया जाता है सांचे में ढाल कर, ठीक है। अगला पॉइंट मिलता है कुछ ऐसे बर्तन भी थे जिनमें, जिनका डिजाइन तो रोम का था, किंतु वे यहीं बनाए गए थे। और यहाँ रोमन लैंप, शीशे के बर्तन तथा रत्न भी मिले हैं, साथ ही साथ छोटे-छोटे कुंड भी मिले हैं। देखिए यहाँ पर इस बात से पता चलता है यहाँ के जो बर्तन मिले इनकी डिजाइन रोम की थी और ये यहीं पर बनाए गए थे। इससे पता चलता है कि वहाँ की कलाकारी यहाँ भी आ गई थी। और शीशे के बर्तन तथा रत्न भी मिले हैं और इसके साथ में लैंप भी मिले हैं जो कि यहीं पर बनाए गए थे। उनकी आकृति कौन सी थी, इनकी डिजाइन जो थी वो रोम की थी। साथ ही साथ छोटे छोटे कुंड भी मिले हैं जो कि संभवतः कपड़ों की रंगाई के पात्र रहे होंगे। और यहाँ पर शीशे और अर्ध बहुमूल्य पत्थरों से मनके बनाने के पर्याप्त साक्ष्य भी मिलते हैं। इसके बाद में अगला पॉइंट मिलता है कि अरिकामेडु का रोमन नाम पोडुका था। क्या था? पोडुका था। और अरिकामेडु, बेरी गाजा, मसूलीपत्तनम और मुजरी सभी प्राचीनतम काल के महत्वपूर्ण पत्तन थे। मतलब ये कुछ ऐसे पत्तन थे जो कि प्राचीन काल के महत्वपूर्ण पत्तन थे। ये आपको चैप्टर में नहीं मिलेंगे, मैंने अलग से रख लिए हैं। इसके बाद में अगला पॉइंट मिलता है कि व्यापार के संदर्भ में दक्षिण भारत के पत्तन काली मिर्च तथा अन्य फसलों सॉरी अन्य मामलों में निर्यात की दृष्टि से महत्वपूर्ण थे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पर आपको दो चित्र दिए जा रहे हैं, इनमें आपको एक लिपि मिलती है जो कि ब्राह्मी लिपि है। इसके संबंध में आपको बताना चाहता हूं। अभिलेख, अभिलेखित मिट्टी के बर्तन, ये मिट्टी के बर्तन है और इन पर कुछ अभिलेख टाइप के लिखे हुए आप लोग देख रहे हैं। ठीक है, तो अभिलेखित मिट्टी के बर्तन कई बर्तनों पर ब्राह्मी लिपि में अभिलेख मिले हैं और प्रारंभ में तमिल भाषा के लिए, तमिल भाषा के लिए इसी लिपि का प्रयोग किया जाता था, इसीलिए इन्हें तमिल ब्राह्मी अभिलेख भी कहा जाता है। इन्हें तमिल ब्राह्मी अभिलेख कहा जाता है और इनका प्रयोग पहले तमिल भाषा में लिखने के लिए किया जाता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पर आपको अन्यत्र मिलता है जो कि विश्व के इतिहास से थोड़ा रिलेट करता है। इसके अंदर कुछ महत्वपूर्ण तिथियां मिलती हैं। पहले हम अन्यत्र को डिस्कस करेंगे। काफी लोग कहते हैं कि अन्यत्र को भी डिस्कस किया करिएगा, इसीलिए हम लेकर के आते हैं। तो आइए इसको भी देखते हैं। यहाँ पर सबसे पहले दिया है कि मानचित्र, एक मिनट आ जाए तो सही से, हम्म मानचित्र छह जो कि आपको पहले दिया गया होगा, जो कि प्रश्न नंबर 76 पर था, बुक में है, यहाँ पर नहीं दिया गया। ठीक है, तो मानचित्र में रोम को ढूंढो। ठीक है, तो रोम को ढूंढो, आप अच्छे से ढूंढो और ढूंढते रहो। ठीक है, तो रोम को ढूंढो। इसके बाद में यह यूरोप का, यह यूरोप के सबसे पुराने शहरों में से एक है और इसका विकास लगभग तभी हुआ जब गंगा के मैदान के शहर बस रहे थे। और रोम एक बहुत ही, एक बहुत सबसे बड़े रोम एक बहुत बड़े साम्राज्य की राजधानी था और यह यूरोप, उत्तरी अफ्रीका तथा पश्चिमी एशिया तक फैला साम्राज्य था। और इसके सबसे महत्वपूर्ण शासक में से एक थे जिनका नाम था ऑगस्टस। क्या था? ऑगस्टस था। और ये करीब 2000 साल पहले तक शासन किया था इन्होंने। इसके उनसे पहले कि रोम की ईंटों उनके, उसने कहा था कि रोम ईंटों का शहर था। मतलब साफ है कि इनका कहना था रोम ईंटों का शहर था। ईंटों का शहर का मतलब है कि यहाँ पर ईंटों का विकास हो गया था, ईंटें बनाने सीख ली गई थी। इसके बाद में जिसे मैंने संगमरमर को बनवाया है, मतलब साफ है कि इनके जो राजा थे इन्होंने कहा था कि पहले रोम ईंटों का शहर था, इसके बाद में हमने ईंटों का हटा करके इसे संगमरमर से बनवाया है। और, और ऑगस्टन उसके बाद के शहरों, उसके बाद के शासकों ने कई मंदिरों तथा महल भी बनवाए और ऑगस्टन ने बड़े-बड़े रंग महल जिसको एम्फी थिएटर कहा जाता है, एम्फी थिएटर भी बनवाए थे। और इनमें चारों तरफ दर्शकों को बैठने के लिए सीढ़ी नुमा जगहें होती थीं। एम्फी थिएटर का मतलब है जैसे आजकल आप लोग थिएटर देखते हैं, कुछ इसी प्रकार से इन्होंने रंग महल बनवाए थे जिनको एम्फी थिएटर कहा गया था और इनमें सीढ़ी नुमा बैठने की जगहें होती थी। और लोग विभिन्न प्रकार के कार्यक्रम देखने यहाँ पर आते थे और उन्हें स्नानागार भी बनवाए थे इनके यहाँ के राजा ने। और साथ ही साथ यहाँ पर स्त्रियां और पुरुष के लिए अलग-अलग समय निर्धारित किया गया था जो स्नानागार था उसमें नहाने के लिए। इसके बाद में यहाँ पर लोग एक दूसरे से मिलते थे और आराम करते थे। इसके बाद में बड़े-बड़े जलवाही सेतु के जरिए शहर में स्नानागार, फव्वारों तथा गुसलखानों के लिए पानी लाया जाता था। ठीक है, तो जो भी है वैसे इंपॉर्टेंट नहीं है इतना ज्यादा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर आपको अगला टॉपिक मिलता है कुछ महत्वपूर्ण तिथियां, इनकी विषय में समझिएगा, इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो उपमहाद्वीप में लोहे के प्रयोग की शुरुआत कब से हुई? 3000 साल पहले से हुई। इसके बाद में लोहे के प्रयोग की बढ़ोतरी नगर आहत सिक्के ये इन सब बनाने लगे थे जब, तो ये 2500 साल पहले हुआ था। इसके बाद में संग संगम साहित्य की रचना आज से 2300 साल पहले हुई थी। और इसके बाद में अरिकामेडु का पत्तन आज से 2200 से तथा 1900 साल पहले तक था। ठीक है, आगे बढ़ते तो हमारे आज के इस चैप्टर में टॉपिक तो इतने इंपॉर्टेंट थे, लेकिन अब इंपॉर्टेंट बात रहेगी, इसको भी समझिएगा। तो कई सारे लोग मैसेज कर रहे हैं कि उनको NCERT के नोट्स लेने में, आपको पहले ही बता देना चाहता हूं कि अभी जो NCERT के नोट्स उपलब्ध कराए जा रहे हैं ये आपको ओल्ड नोट्स हैं, अर्थात जो Class 6 से लेकर के 8 तक की NCERT थी इसके हमने नोट्स बनाए थे 2019-20 की NCERT के, और अब 2020-21 की NCERT आ चुकी है जो कि अपडेट होकर के इस पर आधारित नोट्स बनाए जा रहे हैं। तो आपको ये अगर नोट्स लेने अपडेट वाले तो आपको वेट करना होगा, नहीं तो आप अगर पुराने नोट्स लेना चाहते हैं तो व्हाट्सएप पर मैसेज कीजिएगा, इसके लिए आपको पेमेंट करना होगा। अगर आपको नए नोट्स लेने हैं तो आपको वेट करना होगा। ठीक है, तो मिलते हैं अगले वीडियो के साथ में, तब तक के लिए आप वीडियोस को देखिएगा, लाइक शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, आज के जो भी मैंने प्रश्न पूछे उनका उत्तर दीजिएगा, और मिलते हैं अगले वीडियो के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।